नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, अगर आप बैंक ऑफ़ बड़ौदा में माइनर का अकाउंट खोल रहे हैं, यानी कि कई लोग हैं जो कि ऐसे होते हैं जो 18 वर्ष से कम के होते हैं और उन्हें अपने बैंक खाते में है जो कि अकाउंट खुलवाना होता है, तो वो लोग हैं जो कि फॉर्म को किस तरीके से भरेंगे, तो पूरी जानकारी देने वाला हूँ। एक एक चीज़ आप सभी को डिटेल में बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ कैसे भरनी है, क्या आपको खाली छोड़ना है, कहाँ क्या भरना है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाने होंगे आपको बैंक में, सब चीज़ें जो कि डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक कर दीजिए, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बिना किसी देरी के वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये वाला जो फॉर्म है ये सेम ही होता है, आप चाहे जो कि MinorAccount खोलो या फिर नॉर्मल अकाउंट खोलो, फॉर्म एकदम सेम रहता है, कोई चेंजिंग नहीं है फॉर्म में। तो चलिए अब आपको बताता हूँ भरना क्या क्या होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए, जिस भी ब्रांच में आप जाके अपना अकाउंट को ओपन करा रहे हैं वहाँ का यहाँ पे है जो कि नाम भर दोगे, उस ब्रांच का नाम, और यहाँ पर है जो कि आप डेट भरोगे। और दोस्तों डेट वो भरनी है जो इस डेट को आप ये फॉर्म बैंक में जमा करा रहे हो। कई लोग ऐसा होते हैं घर ले जाके फॉर्म भरते हैं तो ये डेट आज की भर देंगे और फॉर्म कल जमा करा रहे हैं, तो ऐसा नहीं चलेगा। तो ये डेट आप जब भी भरे जब आपको पता है कि बैंक में फॉर्म में जमा कराऊंगा ही, तो उस डेट को भरें। और उसके बाद यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपसे पूछ रहा है टाइप ऑफ अकाउंट। तो टाइप ऑफ अकाउंट में यहाँ पर हम है जो कि सेविंग अकाउंट ही खोल रहे हैं अपना, तो हमने यहाँ पे सेविंग पे जो कि टिक लगा रखा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जिसका भी खाता आप ओपन करवा रहे हैं उसका है जो कि यहाँ पर नाम लिखेंगे इस तरीके से। जैसे कि अगर उसका नाम है सुमित शर्मा तो आप यहाँ पे लिखेंगे सुमित और एक कॉलम यहाँ पे खाली छोड़ेंगे और शर्मा इस तरीके से लिख दोगे। मान के चलिए उनके में मिडल नेम भी है, जैसे कि सुमित कुमार शर्मा, तो यहाँ पर जो कि आप सुमित लिखेंगे, यहाँ पे कुमार लिखेंगे, एक बॉक्स छोड़ेंगे और शर्मा लिख देंगे। और ये सब है जो कि आपको कैपिटल लेटर्स में भरना होगा। यहाँ पर देख लीजिए मेंशन भी कर रखा है, कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल करना है। उसके बाद आप यहाँ पे आओगे, यहाँ पर देख लीजिए आपको जो कि डीओबी भरनी होगी अपनी, तो डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे भरोगे। और उसके बाद जो कि और ये सारी जो चीज़ें आप भरोगे एज पर आधार कार्ड आपको भरनी होगी डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से। आधार कार्ड में कुछ अलग है, यहाँ पे अलग है, फिर फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, अकाउंट ओपन नहीं होगा। तो मेक श्योर करें सारी डिटेल्स एकदम सही हो। उसके बाद है जो कि आपको यहाँ पर पैन नंबर देना होगा। और आप सभी को बता दूं माइनर का भी पैन कार्ड है जो कि बनता है, तो अगर आपने पैन कार्ड बनवा रखा है तो यहाँ पे पैन नंबर भरेंगे, वरना है जो कि आपको फॉर्म 60 और 61 है जो कि फिलअप करना होगा। उसके बाद नीचे आप आओगे तो यहाँ पर देखिए ऑक्यूपेशन वगैरह में आप कुछ भी ना भरें, क्योंकि ये जो कि आप एक माइनर का अकाउंट खोल रहा है तो माइनर क्या ही काम करेगा, तो आप इसे खाली छोड़ दें। और यहाँ पे आएंगे डायरेक्ट, यहाँ पे आप भरोगे अपनी नेशनैलिटी जो कि आप इंडियन भरोगे, और अपने यहाँ पे फादर नेम को भरोगे, यहाँ पे जो भी आपके पिताजी का नाम हो वो नाम यहाँ पे आप ये भरोगे। उसके बाद आप यहाँ पे आओगे, आपको जो कि इस माइनर वाले ऑप्शन पे जो कि टिक लगा देना होगा इस तरीके से।
और यहाँ पर है जो कि आपको भरना होगा अपना पिताजी का नाम, जो भी आपके माइनर यानी कि गार्जियन बन रहे हैं, आप यहाँ पे पिताजी का नाम भरोगे। और अपना है जो कि आपको एक माइनर होने का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी लगाना होगा, आप आधार कार्ड भी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पे है नहीं। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हो आप लिखा है ये फर्स्ट वाले बॉक्स पे ही आपको टिक करना होगा। नीचे आप आते हो तो नीचे आपको आना होगा, यहाँ पर है जो कि आपको सेल्फ वाले ऑप्शन पे है जो कि टिक लगा देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप आते हैं तो यहाँ पर देखिए आपसे पूछ रहा है कि आप अकाउंट के साथ है जो कि क्या क्या फैसिलिटीज़ है जो कि लेना चाहते हो अकाउंट के साथ। तो जो जो भी आप फैसिलिटी लेना चाहते हो, जैसे कि चेकबुक फैसिलिटी लेना चाहते हो, पासबुक फैसिलिटी और स्टेटमेंट मंगाना चाहते हो और डेबिट कार्ड लेना चाहते हो, तो जो जो भी फैसिलिटी आप चाहते हो उन बॉक्स पे आपको टिक लगाना होगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर है जो कि आपको जो डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड आपको मिलेगा उस पर आप जो भी नाम लिखवाना चाहते हो यहाँ पर लिख दोगे कैपिटल लेटर्स में। और मिनिमम है जो कि मतलब मैक्सिमम आपको 20 कैरेक्टर में ही अपना नाम लिखना होगा, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिख दोगे। उसके बाद इस पेज का हो गया है काम, आप पीछे की तरफ आ जाओगे, पेज टर्न कर लोगे। तो उसके बाद है जो कि आपको यहाँ पर भरना होगा अपना एड्रेस। तो एड्रेस आप भरोगे, देखिए यहाँ पर है जो कि आप जहाँ पे अभी रह रहे हो वहाँ का है जो कि आप हाउस नंबर भर दोगे। उसके बाद जो भी लैंडमार्क हो, रोड हो, वो आप भर दोगे। यहाँ पर अपना ज़िला का नाम भरोगे, डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद स्टेट का नाम यहाँ पे भरोगे। और उसके बाद देखिए पिन कोड, हर एरिया का भारत में एक पिन कोड होता है, तो आप अपने एरिया का पिन कोड भरेंगे, अपना मोबाइल नंबर देंगे और उसके बाद जो कि अपनी ईमेल आईडी देंगे। तो आपके पास अपना मोबाइल नंबर नहीं होगा जो भी माइनर है, तो अपने आप यहाँ पे पापा का है जो कि अपना मोबाइल नंबर भर दीजिए और पापा की ईमेल आईडी भर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। और मान के चलिए कई लोगों का है जो कि एक रेजिडेंटल एड्रेस होता है, कम्युनिकेशन एड्रेस अलग होता है, तो अलग हो जब भी यहाँ पर भरे, वरना कोई ज़रूरत नहीं है इसे भरने की, इसे खाली छोड़ दें। उसके बाद यहाँ पर आओगे, आपसे एजुकेशन के बारे में पूछ रहे हैं कितने पढ़े लिखे हो, तो यहाँ पर आप नॉन मैट्रिक्स पे टिक कर सकते हो या इसे भी खाली छोड़ सकते हो। और उसके बाद देखिए यहाँ पर पूछ रहे हैं टर्नओवर कितने तक की आप अकाउंट में कर सकते हो, तो यहाँ पर आप है जो कि लाख रुपये मैंने भर दिया, आप अपने हिसाब से भरे जो भी आपकी टर्नओवर हो। कुछ समझ ना आए तो वहाँ पर आप इसे खाली छोड़ दें। उसके बाद आपको है जो कि इसमें प्रोफेशन, बिजनेस वगैरह में कुछ भी टिक नहीं करना है, आपको नीचे है जो कि सिंपली एक साइन कर देना होगा, जिसका भी अकाउंट खुल रहा है वो साइन करेगा यहाँ पर। उसके बाद पेज टर्नओवर कर लेना होगा आपको। तो देखिए आप इस वाले पेज पे आते हो तो यहाँ पर है जो कि आपसे कह रहा है कि किसी एक अकाउंट होल्डर का नाम दीजिए जिसमें कि बैंक ऑफ बड़ौदा में उसका अकाउंट होना चाहिए और जो कि आपको जानता हो। तो उसका है जो कि आपको यहाँ पर नाम लिख देना होगा, एड्रेस लिख देना होगा, उसका pin code, email ID, mobile number, ये सब लिख देना होगा। उसके बाद अकाउंट नंबर उस बंदे का, और जिस अकाउंट को उसने खुलवाया था उस डेट को लिख देना है, कस्टमर आईडी और उसका ब्रांच, और उसके बाद किस टाइप का उसका अकाउंट है तो वो आप यहाँ पे भर दोगे। तो ये सब चीज़ें जो कि आपको उसी से पूछनी होगी जिसका यहाँ पे आप अकाउंट दे रहे हैं। और मान के चलिए बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि भाई मेरी जानकारी में कोई है ही नहीं जिसका अकाउंट हो बीओबी में, और होगा भी तो वो देगा नहीं, तो उस केस में आप इसे खाली छोड़ दीजिए और इसे कुछ भी मत भरिए आप। उसके बाद नीचे आप आ जाते हो तो यहाँ पर है जो कि आपको डेट वगैरह भर देनी होगी, और यहाँ पर है जो कि आपको इसमें कुछ नहीं करना है, अकाउंट वगैरह ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन इसमें कुछ भी नहीं लिखना है आपको। आप यहाँ पे लिखोगे केवल अपना नाम, अपना है जो कि एक सिग्नेचर और एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ये कर लेते हो। उसके बाद नीचे आना होगा यहाँ पर, यहाँ पर भी आप कुछ भी टिक, मैंने जो ये दो टिक लगा रखे हैं यहाँ पे आप इस टाइम कुछ नहीं करोगे, जब ये आप फॉर्म जमा कराओगे उस टाइम ही आपको बता दिया जाएगा कि यहाँ पे क्या करना होगा आपको। उसके बाद आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ पर देखिए आपको अपना नॉमिनी ऐड करना है, खाते में नॉमिनी ज़रूर से ज़रूर ऐड करना चाहिए। नॉमिनी का मतलब ये होता है फ्रेंड्स, जो भी आपका खाता है, बाई चांस आपकी किसी एक्सीडेंट में मौत हो जाती है या किसी भी कारण से है जो कि आपको कुछ हो जाता है, तो आपका जो अकाउंट में पैसा पड़ा रहेगा वो किसे मिलेगा, तो जिसको भी आप देना चाहते हो उसका नाम वगैरह यहाँ पे भर दोगे, उसका एड्रेस और जो भी रिलेशन टाइप है, जैसे कि मैंने फादर लिख रखा है, आप भी अपने पिताजी को बना सकते हो, माताजी को बना सकते हो, जो मर्जी वो करें। उसके बाद जो नॉमिनी आप बना रहे हो उनकी एज लिख दोगे यहाँ पर। और उसके बाद है जो कि यहाँ पर देखिए आपसे पूछ रहा है कि name of the nominee in the passbook statement account, तो आप जो नॉमिनी बना रहे हो जिसको भी, तो उसका क्या आप नाम चाहते हो आपके पासबुक पे लिखी हुई है, चाहते हो तो यस करें वरना नो पे टिक कर रहे दे। और आप यहाँ पे डेट भरोगे, अपनी प्लेस भरोगे जहाँ से भी फॉर्म भर रहे हो। उसके बाद नीचे आप आओगे तो यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है साइन वगैरह करने को, तो यहाँ पर लिखा हुआ है signature name and address of witness, तो ये आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं, ये वो लोग भरते हैं जो कि मतलब पढ़े लिखे नहीं होते, साइन वगैरह नहीं कर पाते खुद से, तो वो इसको भरते हैं। वैसे आजकल हर कोई अपना साइन करना जानता है, आप इसे खाली छोड़े, यहाँ पर बस एक अपना साइन करें। उसके बाद आपका इस पेज का भी काम पूरा हो गया। नेक्स्ट पेज पे हम आते हैं, तो देखिए इस पेज पे हम आ गए हैं। इस पे आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पर देखिए आपसे एक मांग रहा है फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ, एक मांग रहा है एड्रेस आइडेंटिटी प्रूफ। तो आप दोनों में अलग अलग डॉक्यूमेंट दे सकते हो। जैसे कि मेरे पास पैन कार्ड मौजूद है, तो यहाँ पर है जो कि हम पैन कार्ड भी दे सकते हैं फ़ोटो आइडेंटिटी में। तो यहाँ पर हमने पैन कार्ड को है जो कि सेलेक्ट कर रखा है, यहाँ पर आप पैन कार्ड का नंबर भर दोगे। और उसके बाद है जो कि इशूइंग कौन करता है issue PAN card, income tax करता है। तो डेट ऑफ इशू भी भर दोगे, प्लेस प्लेस ऑफ इशू भर दोगे। और पैन कार्ड की है जो कि कोई वैलिडिटी नहीं होती है, तो इसमें आप कुछ नहीं भरोगे। एड्रेस में आओगे, एड्रेस प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में क्या दे रहे हो, तो हम आधार कार्ड दे रहे हैं अपना, तो यहाँ पर आप आधार नंबर भरोगे। और उसके बाद जो यहाँ पे आप आधार कार्ड लिखोगे, उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर भरोगे। और उसके बाद जो कि इशूइंग अथॉरिटी कौन है, डेट ऑफ इशू भर दोगे, प्लेस ऑफ इशू भर दोगे। आधार कार्ड की भी कोई एक्सपायरी नहीं होती है, तो यहाँ पर लास्ट कॉलम खाली छोड़ दो।
अब यहाँ पर देखिए एक पॉइंट आता है कि आपको मैंने बताया था कि जिनके पास पैन कार्ड ना हो वो भरेंगे फॉर्म सिक्सटी सिक्सटी वन। तो यहाँ पर है जो कि आप अपनी डिटेल्स भरोगे, अगर आप है जो कि पैन कार्ड को नहीं दे रहे हो, यहाँ पे पैन नंबर नहीं दे रहे हो, तो यहाँ पर है जो कि आप इन डिटेल्स को भर दोगे। उसके बाद आपको इस फॉर्म पे कुछ भी नहीं करना है, आप सिंपली है जो कि बैक साइड पे आ जाओगे। अब लास्ट एक पेज होता है जो कि आपका केवाईसी पेज होता है, तो केवाईसी पेज भरना भी आपको ज़रूरी है। तो आप यहाँ पे केवाईसी में है जो कि ज़्यादा डिटेल्स भरने की कोई इतनी वो नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पे अपनी कुछ डिटेल्स भरनी होगी, जैसे कि अपना नाम भरोगे, यहाँ पर नाम भर लेते हो, उसके बाद अपनी माताजी का नाम भरोगे, उसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट करोगे मेल फीमेल, उसके बाद मैरिटल स्टेटस यानी कि आप शादीशुदा हैं या नहीं है तो आप अनमैरिड पे टिक करोगे, सिटीज़न आप इंडिया के ही हो तो इंडियन पे सेलेक्ट करोगे यहाँ पे, और रेजिडेंटल आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करोगे यहाँ पे, पहला वाला ऑप्शन टिक लगाओगे। और उसके बाद ऑक्यूपेशन टाइप पता हो तो ठीक है, वरना आप नॉन कैटेगराइज पे टिक लगा सकते हो। और उसके बाद नीचे आप आते हो, यहाँ पर देखिए प्लेस ऑफ बर्थ, जहाँ पे भी आपकी जन्म हुई है वो आप यहाँ पे भर दोगे, और यहाँ पे भरोगे कंट्री ऑफ बर्थ, जहाँ पे भी आपके कंट्री में बर्थ हुआ है वो भर दोगे। नीचे आप आते हो, यहाँ पर है जो कि आप अपना आधार नंबर दे दोगे और डेट वेट लिख दोगे और अपना है जो कि ये सब डिटेल्स आप भर दोगे आधार कार्ड के हिसाब से। और उसके बाद नीचे आप आओगे, यहाँ पर है जो कि आपको कुछ भी नहीं करना है, ये सब चीज़ें जो कि आपको बैंक में बता दी जाएगी, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे भरना होगा चीज़ों का डिटेल्स। और ये आप वैसे खाली छोड़ दोगे तो बैंक वाले उस टाइम ही भर लेंगे जब आप ये है जो कि सबमिट कराओगे। उसके बाद यहाँ पर जो कि डेट भर दोगे आप, प्लेस भर दोगे और एक साइन कर दोगे। इतना कर लेते हो, आपका फॉर्म भरने का काम है जो कि पूरा हो चुका है। तो अब बहुत लोग पूछेंगे इसके साथ डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे, तो देखिए डॉक्यूमेंट जो जो लगेंगे आप सभी को बता देता हूँ। जो भी माइनर है जिसका अकाउंट खुल रहा है उसका है जो कि आपको आधार कार्ड है जो कि ले जाना होगा, आधार कार्ड ओरिजिनल और फोटोकॉपी, तो दो दो फोटोकॉपी हर चीज़ के करवा ले, माइनर का आधार कार्ड और जो भी गार्जियन यानी कि जो भी उसका गार्जियन बन रहा है उसका आधार कार्ड और ओरिजिनल भी लगेगा और फ़ोटो भी ले जानी होगी। और उसके बाद आपको पैन कार्ड, अपना पैन कार्ड ले जाना होगा और जो भी आपने एड्रेस प्रूफ लगाया है उसका है जो कि एड्रेस प्रूफ ले जाना होगा। बस इन सब चीज़ों को आप लेके जो कि बैंक में चले जाइए और इस फॉर्म के साथ है जो कि जमा करा दीजिए। अगर कुछ कमी रहती है तो आप वहाँ पे पूछ सकते हो, बैंक कर्मचारी आपकी हेल्प करेंगे। और इस तरीके से आप फॉर्म भर के जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा में माइनर अकाउंट को जो कि ओपन करा सकते हो। तो यही एक छोटा सा प्रोसेस होता है फ्रेंड्स बैंक ऑफ बड़ौदा में माइनर अकाउंट ओपन करने का। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट कर सकते हैं या बैंक कर्मचारी से जाके पता कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतनी ही थी, मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।